गाइज आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल गया होगा कि हम लोग इस वीडियो में नेपोटिज्म की पैदाइश आलिया भट्ट की अपकमिंग मूवी Gangubai kathiawadi के बारे में बात करने वाले हैं। एंड इससे पहले कि मैं इस मूवी के टीजर की धज्जियां उड़ाना स्टार्ट करूं, जो भी लोग इस वीडियो को डिसलाइक करना चाहते हैं वो खुल के डिसलाइक कर सकते हैं एंड जो मन में आपके आ रहा है वो कमेंट कर सकते हैं। I don't give a shit. So हम सबसे पहले आते हैं इस मूवी के कैरेक्टर गंगूबाई के ऊपर, जो हमारी sweet sixteen so called Alia Bhatt portray कर रही हैं। एंड आज अगर रियलिटी में गंगूबाई जिंदा होती एंड इस मूवी के टीजर को देख रही होती तो इस मूवी के most creative director Sanjay Leela Bhansali को चप्पल फेंक के मारती और ये बोलती कि तुझे मेरा कैरेक्टर पोर्ट्रे करने के लिए माधुरी दीक्षित मिल जाती, विद्या बालन मिल जाती, तब्बू मिल जाती या फिर कोई अधेड़ उम्र की आंटी मिल जाती, बट नहीं, तुझे तो उसे कास्ट करना है जिसका आईक्यू गधे के आईक्यू से भी लो है। एंड भंसाली साहब तो ये सोच के बैठे हैं कि जब तक महेश भट्ट की लौंडिया को पर्दे पर नहीं चेपेंगे तब तक गंगूबाई हिट नहीं होगी। एंड आलिया भट्ट की एक्टिंग देख के ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ कोई फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन चल रहा हो या फिर फ्लिपकार्ट का एड चल रहा हो जहां पे बच्चे तवायफों का रोल कर रहे हैं। अरे अगर संजय लीला भंसाली को कोठे वाली का रोल करवाना था तो सनी लियोनी को कास्ट कर लेते, वो इस कैरेक्टर को ज्यादा जस्टिफाई कर लेती।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का।
अगर हम इस मूवी के टीजर का लाइक एंड डिसलाइक रेशियो देखें तो गंगूबाई गई तेल लेने, नेपोटिज्म गया सुशांत सिंह राजपूत की कब्र में एंड बॉलीवुड को बॉयकॉट करने वाले लोग गए भाड़ में, because हमें तो महेश भट्ट की लौंडिया देखनी है hot and happening big screen पे।
Hey, y'all, come look at this.
नहीं, गंगू जी तो ऐसी लात मार रही हैं जैसे आदमी नहीं सोन पापड़ी और लात मारा और उड़ गया। देखो भाई, हमें पता है आए दिन बॉलीवुड में कोई ना कोई कुछ ना कुछ फूकता रहता है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि संजय लीला भंसाली कुछ भी फूक के आलिया भट्ट को कास्ट कर देंगे गंगूबाई के लिए। नहीं, आप लोगों को क्या लग रहा है संजय लीला भंसाली ने आलिया भट्ट को गंगूबाई के लिए ऐसे ही कास्ट कर दिया? यार कुछ सॉलिड फूक के कास्ट किया होगा ना। और वैसे भी बॉलीवुड में प्योर और रिफाइंड माल की कमी थोड़ी ना है। अरे जाके कोई भंसाली साहब को बताओ कि फूकने की लिमिट होती है, लगता है वो अधेड़ उम्र की औरत और बच्चों में फर्क करना भूल गए हैं। एंड इस टीजर के वन ऑफ द कमेंट्स में मुझे एक कमेंट ये नजर आया कि love her or hate her, but you can't deny the fact that she is indeed one of the finest actress in Bollywood, though she is looking little young as per the character, but that's not her fault. नहीं, मैंने कब बोला कि आलिया भट्ट का फॉल्ट है? आलिया भट्ट तो उस कैरेक्टर को पोर्ट्रे ही नहीं कर पा रही है, फॉल्ट तो सारा संजय लीला भंसाली का है। अमाउंट से ज्यादा माल फूकोगे तो यही होगा। एंड जो आलिया भट्ट के अंधभक्त कमेंट में ये बोल रहे हैं कि her acting is very much genuine, let me tell you first, Alia Bhatt कितना भी उस कैरेक्टर के अंदर घुस जाए इस रोल को वो जस्टिफाई नहीं कर सकती। लोग तो कमेंट में ऐसे बोल रहे हैं जैसे अगर हम एम एस धोनी पिक्चर में सुशांत सिंह राजपूत को कास्ट करने की बजाय सलमान खान को कास्ट करते तो स्वाद आ जाते।
किसी से डरने का नहीं, ना पुलिस से, ना एमएलए से, ना मंत्री से, ना भड़वों से, किसी के बाप से नहीं डरने का।
I am not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है।
एंड कुछ महानुभावों का ये कहना था कि आलिया भट्ट ने क्या वॉइस मॉड्यूलेशन किया है। अबे वॉइस मॉड्यूलेशन की जरूरत क्या है जब अधेड़ उम्र की औरतों की बॉलीवुड में कोई कमी ही नहीं है जो इस आलिया भट्ट के वॉइस मॉड्यूलेशन से बेटर साउंड कर सकती थी।
हाँ भाई, कैसी लगी आगे स्वाद?
गाइज मुझे नहीं लगता लोग इस मूवी को जरा सा भी बॉयकॉट करने वाले हैं, बिकॉज महेश भट्ट की लौंडिया की मूवी है यार, वो भी गंगूबाई पे बेस्ड मूवी, देखना तो बनता है। एंड सबसे पहले तो इस मूवी को वो लोग देखने जाएंगे जो सुशांत सिंह राजपूत की डेथ के बाद नेपोटिज्म का नारा लगा रहे थे।
चूतिया लिखा है क्या?
अजी लिखा हुआ है, क्यों नहीं लिखा हुआ? बिकॉज नेपोटिज्म का नारा लगाने वाले वही लोग हैं ना जो इन बॉलीवुड स्टार किड्स के मूवी के ट्रेलर एंड टीजर आते ही डिसलाइक ठोकते हैं। अबे डिसलाइक ठोकने का मतलब ये नहीं है कि तुमने इन बॉलीवुड स्टार किड्स की मूवी को बॉयकॉट कर दिया।
जमीन पे बैठी बहुत अच्छी लग रही है तू, आदत डाल ले।
बंद करवाओ यार, बंद करो इन्हें, बंद करो।
नहीं भाई क्यों बंद करें, हम तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखेंगे। आलिया भट्ट ने क्या एक्टिंग करी है यार। एंड अगर हम इस नेपोटिज्म की बकवास को अलग रख दें तब भी आलिया भट्ट इस कैरेक्टर को किस एंगल से पोर्ट्रे कर पा रही हैं। कुछ लोग तो टीजर के कमेंट में ये भी लिख रहे थे जस्टिस फॉर सुशांत सिंह राजपूत, ऐसे मिलेगा जस्टिस? नहीं, मुझे आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जस्टिस क्या टीजर के कमेंट में लिखने से मिल जाएगा। देखो नेपोटिज्म की जो हवा आई थी ना वो उड़ चुकी है। अब गंगूबाई का कैरेक्टर आलिया भट्ट पोर्ट्रे करे या बेशक गलिया कुत्ता पोर्ट्रे करे, उससे ऑडियंस को कोई मतलब नहीं है। हम तो भाई पिक्चर देखेंगे। नाउ फाइनली मुझे जो बोलना था मैंने वो बोल दिया। अगर आपको ये मूवी देखनी हो तो आप देखो या फिर बॉयकॉट करो, I really don't care. But अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पीस आउट।